Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं कॉन्कर कॉर्पोरेशन के container corporation of India Concor के बारे में। करेंटली हम डेली चार्ट पर हैं, हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा Telegram chennal ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, short term long term stock sessions मिल जाएंगे जब अच्छे लेवल्स पर होते हैं। ये जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। अगर हम निफ्टी अगर कॉन्कर की बात करते हैं, ब्रेकडाउन हमने ऑलरेडी किया हुआ है। वीकली चार्ट अगर आप ओपन करोगे तो आपको क्लियरली दिखेगा प्रीवियस जो सपोर्ट है इसका, मतलब रेजिस्टेंस जो है, जो अभी सपोर्ट बनने वाला है वो करीब 760 के आसपास है। तो ब्रेकडाउन करके भी निकलता है, तो ऐसा नहीं कि कोई बहुत शार्प मोमेंटम आपको मिलने वाला है। सेवन सिक्सटी से लेकर सेवन ट्वेंटी का जो रेंज है, ये रेंज आपको देखने के लिए मिलेगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये अगर हम ब्रेकडाउन करके निकलते हैं तो फिर एक बड़ा सेलिंग मार्केट में आने वाला है, इस चीज़ को याद रखिएगा। फिलहाल लास्ट मोमेंटम जो हुआ था 760 से लेकर करीब वन वन थाउजेंड सिक्सटी के आसपास का लेवल, इसका ऑलरेडी मिड लेवल्स पर हम चल रहे हैं अभी, ठीक है। मतलब 50% का करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। अगर हम इस लास्ट मोमेंटम की बात करें उसके अकॉर्डिंग प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर हम ट्रेड कर रहे हैं अभी, तो ये लेवल अगर ब्रेकडाउन करता है तो फिर ये कंप्लीटली नेगेटिव चला जाएगा, ठीक है। तो अगर बाइंग करना है तो ये बेस्ट लेवल हो सकता है अगर हम यहाँ से रिवर्स करते हैं, मतलब 760, 770 के समथिंग से अगर हम यहाँ पर रिवर्स कर रहे हैं तो ये हमारा बेस्ट लेवल होगा रिवर्सल के लिए। यहाँ से हम बाइंग प्लान कर सकते हैं, लेकिन सेम टाइम वहाँ से आपको ब्रेकडाउन भी दिख सकता है। तो अगर ब्रेकडाउन होता है तो हम करीब 640 से लेकर 560 की रेंज में मिनिमम आने वाले हैं, और इसके आगे अगर कंटिन्यू करेगा तो हम आने वाले टाइम में देख लेंगे, ठीक है। तो ये लेवल सभी के लिए आप मार्क करके रख लो। ये ये दो मेजर सपोर्ट होने वाले हैं आपके डाउन साइड पर अगर हम ब्रेकडाउन करते हैं। फिलहाल अभी के लिए मोमेंटम क्योंकि सेलिंग के लिए दिख रहा है तो मैं बाइंग का लेवल अभी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ। आने वाले टाइम में कभी अगर इन सपोर्ट पर आपको लगता है कि बाइंग एक्टिविटी हो रहा है तो आप कमेंट कर सकते हो, तो उस टाइम हम देख लेंगे, या अगर मुझे दिखता है बाइंग का यहाँ पर तो मैं एनालिसिस वहाँ पर शेयर कर दूंगा। तो ये लेवल को अच्छे से देखो, 760, 740, 720 के आसपास का लेवल है। यहाँ पर वॉच करो इसको, वॉच लिस्ट में ऐड करके आप रख सकते हो इसको, ठीक है। रेगुलरली चेक करो, जब भी यहाँ पर आपको बाइंग दिखता है या रिवर्सल पैटर्न दिखता है डेली चार्ट के ऊपर तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल तो स्टॉक नेगेटिव है, आपको भी दिख रहा है। हमने ब्रेकडाउन किया, रिटेस्ट किया, अभी कंटिन्यू कर रहा है। लास्ट लो ब्रेक करेगा तो हम ऑलमोस्ट इस सपोर्ट तक आ जाएंगे। Then यहाँ से डिसाइड होगा कि रिवर्सल आना है या ब्रेकडाउन होना है, ठीक है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.